कि यहां तो दोस्तों चलिए आज फिर से आप सबों जनकारी के लि एह में एक बार फिर से आज सुवर सुभन आ रहे हैं मार्केट में आज का मार्केट में सर्य 59 वालू गिट्टी क्या वाह विक रहा है सभी चीजों की जनकारी आप लोगो आज देने बाले है तो जैसे की देख सकते हैं दोस्तों अभी हम सुवा सुवा ही बहुत ही बरी गुदाम में आगे है सरिया और सिमेंट की तो आज हम सभी चीजों का एके करके रेट बताएंगे तो आप से एक रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजे हम आपके लिए इतने दूर दूर तक आते हैं मेहनत करते हैं वीडियो बनाने के लिए लेकिन आप लोग लाइक नहीं करते हैं और कॉमेंट तो बिल्कुल भी नहीं करते हैं तो हम आपसे सभी भाई से मैं सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर हम ये काम जो कर रहा है ये वीडियो जो बना रहा है अगर आप लोग को अच्छा लगा था एक कमेंट में गुड जरूर लिखी दिजेगा इस वीड सब्सक्राइब करेंगे घुमा करके दिखा दिए देखिए कितनी बड़ी गुदाम है ऐसे आप लोग को लगता होगा यह घार पे ही रहते हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो यहां पर देखिए यह पूरा यह पूरा गुदाम जो है भारप रहा है सिमेंट से ठीक है ना शा मंधा भी लेंगे सिधा हम उपको क लिए आप करके रेट बता देते हैं रहेट बताते हैं सेक्या रिटाए परे शाज़ते हैं क्युल से सीमेंट का क्यार्ट है हैं अंबूजा सीमेंट लेते हैं तो 300 रुपेका 1 बैग मिल जाएंगे यह सभी और efficiency न' car sense लेते हैं तो चार्सो तीस रुपेका एक बैग जहते हैं इसके बाद doing in al-antic to 79 ़ेज़ने सीमें इसके बाद ये डैशाइब लेते हैं तो ये आपको 440 रुपे का एक बैग मिल जाया कंक्रेट में ठीक है न एसी सी एफ टू आर लेते हैं 430 रुपे का मिल जागा पांच 10 रुपे का डिफ्रेंट आपको किसी किसी शॉप में देखने को मिल सकता है ठीक है न दोस्तों तो यह जनकारी आपको बिल्कुल रियल एंड लाइफ पूरुफ जनकारी देते हैं जो मार्केट में आज का ताजा भाव चल रहा तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं सर्या का तो देखिए यहां पर सर्या भी है आप देख सकते हैं बालमुकुल सर्या में पचास रुपे परके कुंटल की भाव से दरसे सर्या लेते हैं तो 6,000 रुपे में एक उंटल में जागा मगत सर्या ठीक है न तो यह हमने सौप और से देख सकते हैं इस्टीमेट पर्ची जो है बनबार है और इसी में जो रेट आज का है मार्केट में वह मैं आपको बताया हूं ठीका न तो आपको एक बात और बता देन यह जनकारी है कैसा लग रहा जरूर इमंदारी से कमेंट करके और लाइक करके हमें जरूर बताइएगा क्योंकि यह भीडियो बनाने का सिर्फ यही मकसद है मेरा कि जो लोग घर बनाना चाहते हैं और वो लोग कापी कंफूजन में रहते हैं कि मार्केटी में भी कोल सी समा चल रहा कि किसी किसी के पास तो समय नहीं होता है कि मार्केट में जाकर यह पता करें जनकारी लेकिन हम जो है अपने चैनल अपना बजार प्रसी के माधियम से हार रोज मार्केट आते हैं आपको मार्केट आने की जरूरत नहीं है जिस दिन भी आपको खरीदना होगा उसी दिन आप मार्केट आएगा तो भी कोई दीकत नहीं होगा ठीक है ना दोस्तों तो चलिए आज के वीडियो के बस यहीं प्रेंड करते हैं तब तक के लिए थाइंस फूर वाचिंग